स्मार्ट बनने आए हो ना the ranveer show clips hindi पर, इंडिया का सबसे स्मार्ट Podcast का सबसे बेहतरीन clips channel. Like button hit कीजिए, सब्सक्राइब बटन हिट कीजिए, बेल आइकॉन क्लिक कीजिए। Coming back to India sir, थोड़ा सेंसिटिव टॉपिक है पर uh, kashmir conflict के बारे में बात करनी चाहिए I feel, क्योंकि that is also an outcome in some ways of the cold war, कि कॉन्फ्लिक्ट आज तक चल रहा है, मतलब इतने सालों से चल रहा है।
हम्म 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 hmm हाँ।
दोनों देशों के टेक्स्ट बुक्स में kashmir के अलग अलग मैप दिखाई जाते हैं। पाकिस्तानी सिविलियंस एक मैप को मानते हैं, इंडियन सिविलियंस एक मैप को मानते हैं। तो um, इस कॉन्फ्लिक्ट की हिस्ट्री क्या है, ये कॉन्फ्लिक्ट कहाँ से स्टार्ट हुआ, स्पेशली पार्टीशन के टाइम क्या हुआ था?
हम्म पार्टीशन के समय ये हुआ था कि प्रिंसली स्टेट्स को चॉइस दिया गया था कि आप इंडिपेंडेंट रहो या फिर इंडिया में आओ और फिर पाकिस्तान में रहो। तो कुछ तो सरदार पटेल ने सबको यूनिफाई करके कैसे भी बाय हुक और बाय क्रुक यूनिफाई किया इंडिया के अंदर। अब कुछ कुछ स्टेट्स थोड़ा सोच रहे थे, डिले कर रहे थे। आ, तो ये जो महाराजा थे hari singh जी kashmir के, वो थोड़ा थोड़ा सा डिले कर रहे थे। फिर उन्होंने एक्स, एक्स जो डॉक्यूमेंट है, एक्सेशन डॉक्यूमेंट कहते हैं शायद उसको, उसको साइन किया and he officially declared that Kashmir is part of India, maharaja hari singh ji. उसके बाद क्या हुआ कि पाकिस्तान की आर्मी ने आक्रमण किया, जो रेंजर्स भेजे और कबीले वाले भेजे और पता नहीं क्या क्या इरेगुलर ट्रूप्स भेजे, और मीरपुर और जो अभी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड kashmir है वहाँ पर भयानक अट्रॉसिटीज़ की, टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ लोगों को मार दिया, may be more than that. और ये सब शुरू हुआ because of British involvement. वहाँ पर कुछ ब्रिटिश ऑफिसर्स थे जिन्होंने पाकिस्तान का फ्लैग लगा दिया, and then they incited the Pakistanis to take over. और भारत का रिस्पॉन्स थोड़ा सा डिलेड था, लेकिन भारत की आर्मी इन्वॉल्व हो गई और वापस आगे बढ़ने लगे। फिर किसी कारणवश श्री नेहरू जी ने कहा कि रुक जाओ, अगर वो तीन दिन और रुकते तो पूरा kashmir वापस आ जाता भारत में। उन्होंने रोक दिया आर्मी को और उन्होंने कहा कि हम यूएन जाएँगे, we don't believe in violence, हम सिविलाइज तरीके से नेगोशिएटिंग टेबल पर इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करेंगे। आज तक डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं हुआ है। तो यूएन में एक रेजोल्यूशन पास किया गया कि पाकिस्तान मस्ट विथड्रॉ अपने ट्रुप्स उस ऑक्यूपाइड टेरिटरी से, और फिर kashmir में प्लेबिसाइट होना चाहिए, मतलब रेफरेंडम कि आपको कहाँ जाना है। First condition, Pakistan must withdraw its troops that are in occupation, illegal occupation of parts of Kashmir, Jammu and Kashmir. तो ये पाकिस्तानीज बोलते हैं कि आप रेफरेंडम क्यों नहीं कराते, यूएन रेजोल्यूशन ने कहा गया है रेफरेंडम कीजिए, लेकिन वो कन्वीनियंटली इस बात को साइडलाइन करते हैं कि पहला कंडीशन है आप पहले वहाँ से विड्रॉ कीजिए।
हम्म।
So that is the root of the Kashmir conflict. Nehru ji ने फॉर सम रीजन इंडियन आर्मी को आगे जाने नहीं दिया, वरना सब कुछ खत्म हो जाता उसी समय। तो ये सब है। और और जो लोग बोलते हैं कि भारत और पाकिस्तान में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसका कारण कश्मीर है, ये सच नहीं है। अगर कल हाइपोथेटिकली हाइपोथेटिकली भारत कश्मीर पाकिस्तान को दे देता है तो क्या बंद हो जाएगा टेररिज्म और ये सब? नहीं। Pakistan will never be happy until they destroy India. उनका लॉन्ग टर्म प्लान यही है, उनके जनरल्स का, उनकी आर्मी का, क्योंकि अगर भारत को एज एन एनिमी पोर्ट्रे नहीं करेंगे तो उनका रीजन फॉर बीइंग नहीं रहेगा कुछ भी। उनका लेजिटिमेसी एक ही चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट है कि भारत इज़ ए एनिमी। तो ऐसा वो बार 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 बोलते रहे हैं।
आर्मी के नैरेटिव का मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा कि अ, मुझे दुबई में काफ़ी सारे पाकिस्तानी भाई मिले जिनके साथ मैंने पॉलिटिक्स के बारे में बात करी।
आर्मी का नैरेटिव है ये। जी। अच्छा।
उन्होंने ये कहा कि according to us, as an according to them, उनके अनुसार अ, भारत और पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा फ़र्क है कि भारत में the army serves as the army, वहाँ the Pakistani army also serves as the governing body and owns businesses and owns a lot of other things.
hmm हम्म हम्म hmm बहुत कुछ है, बहुत पोल खुलने की बात है इनके ये।
मतलब अ, बहुत कंट्रोल है आर्मी का।
हम्म हम्म
And I think the control is due to power and power is not demanded, it is commanded.
hmm
तो ये उन्होंने नहीं कहा, ये मैं कह रहा हूँ कि power is not demanded, is commanded. I feel कि अगर आपको बहुत सारे लोगों को, जैसे कि एक पूरे देश के पॉपुलेशन को, एक देश के मासेस को कंट्रोल करना है, तो आपको एक स्टोरी बनाने की ज़रूरत होती है, एक ब्रांडिंग बनाने की ज़रूरत होती है। And that brings me to what you said कि uh, शायद ये कंजेक्चर है, बट शायद पाकिस्तानी आर्मी इंडिया को एज द एनिमी पोर्ट्रे कर रही है पूरे देश के सामने, और वहाँ के मीडिया को भी शायद कंट्रोल कर रही है। इसे मीडिया भी कह रहा है कि हाँ इंडिया अपना अपना दुश्मन है, and that is what's continuing the conflict to maintain the power of the Pakistani army.
yes yes, it is the lie that they have been spreading since day one, since 47, कि इंडिया हमारा एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है। जब तक भारत एक यूनिफाइड कंट्री है, एक पावरफुल कंट्री है, we can never live in peace. ये अपने सिटीजन्स को बार बार 1947 से आज तक यही कहानी रोज हर रोज दोहरा रहे, via the media, via the newspapers, via TV, via all kinds of different media. तो ये बात है। अभी जो पाकिस्तानी आर्मी का जो कंट्रोल है पाकिस्तान के देश के ऊपर, it is based on two things. First, force. उनके पास मैन पावर है, they have all the weapons and they can do whatever they want. ये पहली बात है। दूसरा है पावर ऑफ नैरेटिव, और तीसरा है पावर ऑफ इंडोक्ट्रिनेशन। जो उन्होंने टेक्स्ट बुक्स चेंज किए हैं और सब कुछ जियाउल जियाउल हक के समय से पूरा कंट्री रेडिकलाइज कर दिया। So these are the things they have used Pakistan के सिविलियन पॉपुलेशन को पैसिफाई और कंट्रोल करने के लिए। और जो भी इंटेलिजेंट व्यक्ति पाकिस्तान में है वो दिखता है, they know this but they can not speak it up, they can not open their mouth. बाहर जाके शायद बोलेंगे अगर उनको डर नहीं है तो। तो ये बात है। uh, तो this is the narrative. In in India the nation has an army, in Pakistan the army has a nation.
Hmm hmm hmm
उल्टा है, they own the nation and the people are just well puppets.
hmm ये सिचुएशन चेंज होगी आपके अकॉर्डिंग?
ये सिचुएशन इसलिए है क्योंकि बड़े पावर्स ऐसा सिचुएशन चाहता है, चाहते हैं।
अमेरिका।
मोस्टली अमेरिका था। जैसे मैंने कहा कि उन्होंने पहले भारत को वो किया था, भारत ने मना किया, रिबफ किया उनको, फिर उन्होंने पाकिस्तान से अच्छे रिलेशंस बनाए and since then Pakistan has been a client state of the US. तो पाकिस्तान एसेंशियली एक यूएस टूल था to use against India, to use against USSR also in Afghanistan. तो ये जियोपॉलिटिक्स चल रहा था। अभी रिसेंटली यूएस अफगानिस्तान से निकल गया और यूएस पाकिस्तान के रिलेशंस बहुत ख़राब हो गए हैं अभी। तब से पाकिस्तान चाइना का क्लाइंट स्टेट हो गया है। So Pakistan is a tool in other countries armoury to use against India. Bharat को दोनों देश बड़ा और पावरफुल देश देखना नहीं चाहते हैं, तो भारत को परमानेंटली डिस्टेबलाइज और ऑफ बैलेंस रखने के लिए पाकिस्तान बहुत वैल्यूएबल एसेट है उनके लिए। जब तक पाकिस्तान का ये वैल्यू है तब तक ये आर्मी को सपोर्ट मिलता रहेगा बाहरी देशों से, बड़े देशों से, और इसीलिए पाकिस्तान आज एक न्यूसेंस है भारत के लिए, न्यूक्लियर पावर न्यूसेंस।
हम्म हम्म।